यहाँ पे for loop के बारे में तो बेसिकली लूप्स के बारे में आपको पता ही होगा, ये हेल्प करते हैं हमारे प्रोग्राम की किसी पीस ऑफ़ कोड को बार बार एग्जीक्यूट करने में। तो यहाँ पे फॉर एक तरह का फ़ंक्शन है जो अपने अंदर तीन पैरामीटर्स को एक्सपेक्ट करता है। तो जो पहला पैरामीटर हमारा, उसको कहते हैं इनिशियलाइजेशन। तो आप कह सकते हो ये एक तरह का स्टार्टिंग पॉइंट है हमारे लूप के चालू होने का। तो अभी के लिए हमने यहाँ पे आई की वैल्यू को ज़ीरो से इनिशियलाइज किया है। अब जो सेकंड पैरामीटर हमारे for loop का, उसको कहते हैं कंडीशन। तो यहाँ पे हमारी कंडीशन जब तक ट्रू रहेगी, हमारा लूप जो है एग्जीक्यूट होता रहेगा। जैसे हमारी कंडीशन फॉल्स हो जाती है, हमारा लूप जो है एग्जीक्यूट होना बंद हो जाता है। अब जो तीसरा पैरामीटर है हमारे for loop का, वो है आइट्रेशन। तो यहाँ पे हर एक लूप के बाद, हर एक आइट्रेशन के बाद जो मेरी आई की वैल्यू है वो कुछ अपडेट होती है। तो ये डिपेंड करता है कि आप लूप को किस तरीके से यूज़ करो। अभी के लिए हमने यहाँ पे आई प्लस प्लस का यूज़ किया है, तो इनिशियली हमारी आई की वैल्यू क्या थी, ज़ीरो। तो हर एक आइट्रेशन के बाद, हर एक लूप के बाद जो मेरी आई की वैल्यू है वो वन से इंक्रीमेंट हो जाएगी। तो जब तक मेरी आई की वैल्यू टेन तक ना पहुँच जाए, हमारी कंडीशन जो है वो सेटिस्फाई होती रहेगी। जैसे मेरी वैल्यू आई की टेन तक पहुँच जाती है, तो यहाँ पे जो कंडीशन है मेरी वो सेटिस्फाई नहीं होगी और हमारा लूप जो है एग्जीक्यूट करना बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे इसी लूप का यूज़ करके हमने एक छोटा सा प्रोग्राम बनाया जिसमें हम एक नाम को दस बार प्रिंट करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ इस तरह।